नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel target for IAS mppsc with kk. आज है 13 फरवरी 2023 और आज हम लोग डिस्कस करेंगे मध्य प्रदेश का करंट अफेयर। अभी कुछ समय से हमारी वीडियो आ नहीं रही थी, परंतु अब इस वीडियो में मैंने जितने भी पुराने करंट अफेयर हैं उनको शामिल किया है। इसके बाद जो कल का हमारा वीडियो होगा उसमें पूरा डीपली तरीके से हम लोग डिस्कस करेंगे खेलो इंडिया यूथ गेम को, क्योंकि आप सभी को मालूम है खेलो इंडिया यूथ गेम का क्या हो चुका है, समापन हो चुका है। और मध्य प्रदेश में ऐसा पहली बार है जब इस गेम का आयोजन किया गया। लगभग अब आठ विभिन्न शहरों में मध्य प्रदेश के इसका आयोजन किया गया था, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका था। तो अब इसमें अब आगामी जो करंट अफेयर में हम लोग देखेंगे क्या नंबर टैली रही, क्या कुछ रहा, परंतु आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि खेलो इंडिया यूथ गेम में मध्य प्रदेश किस नंबर पर रहा। हमारा पहला क्वेश्चन है, उज्जैन में महाशिवरात्रि पर प्रज्वलित होंगे कितने लाख दिए? आपका ऑप्शन नंबर एक है ग्यारह लाख, इक्कीस लाख, इकतीस लाख या फिर इकतालीस लाख। इसका राइट आंसर है आपका दोस्तों option number two, twenty one lakh जो दिए हैं वह प्रज्वलित किए जाएंगे उज्जैन में महाशिवरात्रि पर्व पर। तो इसको आपको याद रखना है काफी अच्छे तरीके से, यू शुड रिमेंबर दैट. तो कितने दिए प्रज्वलित किए जाएंगे दोस्तों? इक्कीस लाख दिए महाशिवरात्रि पर प्रज्वलित किए जाएंगे उज्जैन में। उज्जैन में महाशिवरात्रि पर प्रज्वलित होंगे 21 लाख दिए। आप सभी को मालूम होना चाहिए पिछले वर्ष गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बनाया गया था, तो इसको भी आपको याद रखना है। इसको नाम दिया गया था शिव ज्योति अपर्णम। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है दोस्तों कि अभी हाल ही में 5G टेक्नोलॉजी की शुरुआत मध्य प्रदेश के किस शहर से की गई थी? उज्जैन से की गई थी। कंपनी थी जियो। इसके साथ ही साथ गवर्नमेंट कंपनी है जो BSNL है, जिसे हम लोग जानते हैं, इसके द्वारा भी 5G ट्रायल के लिए एक जिले का चयन किया गया है और वह जिला है विदिशा। तो पॉइंट भी नोटेड, विदिशा का चयन किया गया है किसके लिए दोस्तों, आप सभी को मालूम होना चाहिए, तो यह इंपॉर्टेंट है। अब आते हैं, जन सहभागिता से सफल होगा शिव ज्योति अपर्णम, मुख्यमंत्री ने की उज्जैन में महाशिवरात्रि दीपोत्सव की तैयारियों की समीक्षा। तो काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ते हैं अब हम लोग। जिफलिक म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? काफी अधिक इंपॉर्टेंट है दोस्तों यह फेस्टिवल। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि भारत देश के बड़े-बड़े गायक कलाकार इसमें होंगे शामिल, तो काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। देखते हैं किस शहर में इसका आयोजन होगा। आपका ऑप्शन नंबर एक है भोपाल, इंदौर, जबलपुर या फिर सागर। इसका राइट आंसर है दोस्तों option number one, Bhopal is the right answer. तो किस शहर में इसका आयोजन किया जाएगा दोस्तों? भोपाल में इसका आयोजन किया जाएगा। काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट में नंबर वन रहा था भोपाल। भोपाल में कुछ अकेडमियां हैं, उनके बारे में फटाफट आपको बता देना चाहूंगा, जैसे कि आपकी हो गई वाटर स्पोर्ट, आपका हो गया हॉकी अकेडमी, आपका इसके साथ ही साथ आप देखेंगे कराटे, जूडो, बॉक्सिंग जितने हैं यह सभी के सभी 2007 और भोपाल में इनकी स्थापना हुई थी। घुड़दौड़ भोपाल में इनकी स्थापना हुई थी 2007, राइट आंसर है। तो इन सभी को आपको याद रखना है। इसके साथ ही साथ आपको याद रखना है 2016 एथलेटिक्स एकेडमी की शुरुआत कहां पर हुई थी? तो इसकी भी शुरुआत आपकी कहां पर हुई थी? भोपाल में हुई थी 2016 में। इसके साथ ही साथ दोस्तों आपको याद रखना है इंदौर लगातार छह बार स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप पर आ चुका है, पहली बार 2016 में से अवार्ड मिला था।
साथ ही साथ 2016 एक और बार इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्यों? क्योंकि इसी वर्ष शिवपुरी में क्रिकेट एकेडमी की स्थापना की गई थी। जबलपुर में 2013 में स्थापना की गई थी तीरंदाजी एकेडमी की, most important you should remember. और सागर में 1946 में डॉक्टर हरि सिंह गौर यूनिवर्सिटी की स्थापना की गई थी, जो कि मध्य प्रदेश की पहली सेंट्रल यूनिवर्सिटी एंड प्लस पहली यूनिवर्सिटी ही मध्य प्रदेश की यही थी। तो इन सभी फैक्ट्स को आपको याद रखना है, डिटेल में याद रखना है। That is why again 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 I try to remember you these all fact. आगे बढ़ते हैं, जिफलिक म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? आपका ऑप्शन नंबर एक अठारह से उन्नीस फरवरी को, उन्नीस से बीस फरवरी को, बीस से इक्कीस को या फिर इक्कीस से बाईस को। इसका राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर वन, अठारह से उन्नीस फरवरी के बीच में जिफ लिफ म्यूजिक फेस्टिवल का आयोजन किया जाएगा भोपाल में। शुरू में बताया था कहां पर होगा, भोपाल में। तो देखते हैं पूरी न्यूज को, क्या है पूरी न्यूज। जिफ लिफ म्यूजिक फेस्टिवल अठारह से उन्नीस फरवरी को होगा। भोपाल के भोपाल में अली लकी सहित राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कलाकार देंगे प्रस्तुति। मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड के सहयोग से हो रहा है आयोजन। तो इस फैक्ट को याद रखना है, मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड है जिसके सहयोग से इन सभी कार्यक्रम का क्या किया जा रहा है, आयोजन किया जा रहा है। आगे बढ़ते हैं और मुस्कान रघुवंशी नाम काफी अधिक इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल ही में इनके द्वारा काफी बड़ा कार्य किया गया है। कार्य क्या किया गया है इनके द्वारा दोस्तों, कश्मीर से कन्याकुमारी तक की यात्रा पूरी कर ली गई है। महिला सशक्तिकरण के उद्देश्य से इनके द्वारा यह यात्रा की गई थी और यह दोस्तों मध्य प्रदेश से ही संबंधित है। That is why this is most important types of question, you should remember that. इसको नोट करिए, काफी अधिक इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन होने वाला है। साथ ही साथ आपको याद रखना है दोस्तों, इस क्वेश्चन को आपको नोट करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आपको टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। टेलीग्राम चैनल पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, इसके साथ ही साथ हमारे पुराने लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएगी, वहां से आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। तो यह किस जिले से संबंधित है, इंपॉर्टेंट हो जाता है अशोकनगर से, काफी अधिक इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। मॉडलिंग का सपना छोड़ हजारों किलोमीटर यात्रा पर निकली मुस्कान, जाने ये सफर क्यों है खास। एमपी के अशोकनगर की रहने वाली छात्रा मुस्कान रघुवंशी कश्मीर से कन्याकुमारी तक 4000 किलोमीटर की साइकिल यात्रा पर निकली है। सोमवार को ग्वालियर पहुंची मुस्कान ने बताया कि लड़कियों को जागरूक करना उनका उद्देश्य है। अब यहाँ पर देखते हैं, आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से इन्होंने मुलाकात की, कंप्लीट कर दी है अपनी यात्रा। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने आज निवास पर महिला सशक्तिकरण की मिसाल पेश करने कश्मीर से कन्याकुमारी तक साइकिल यात्रा पर निकली प्रदेश की बेटी मुस्कान रघुवंशी से भेंट कर इस सफल यात्रा के लिए अपनी शुभकामनाएं दी। तो इसको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, खेलो इंडिया यूथ गेम में किस स्थान पर रहा हमारा प्यारा मध्य प्रदेश? आप सभी को मालूम है मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया गया था। तो किस स्थान पर रहा मध्य प्रदेश? पिछले वर्ष किस स्थान पर था? आठवें नंबर पर था। इस बार किस स्थान पर रहा? इस बार रहा तीसरे स्थान पर। याद रखिए मध्य प्रदेश ने अपना स्थान ऊंचा किया और तीसरे स्थान पर पहुंचा हमारा प्यारा मध्य प्रदेश। खेलो इंडिया यूथ गेम में क्या रहा? तीसरे स्थान पर रहा। पहली बार है जब मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया गया इस गेम का। खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 में खेलो इंडिया यूथ गेम का हुआ समापन, तीसरे स्थान पर रहा हमारा प्यारा मध्य प्रदेश।
अब मैं यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा यानी कि कल वीडियो आएगा उसमें मैं डीपली तरीके से इसको डिस्कस करूंगा। अभी फैक्ट पूरे कंप्लीट हुए नहीं थे, जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं खेलो इंडिया यूथ गेम से एक लास्ट वीडियो लगेगा, इसके बाद आपको कुछ भी नहीं देखना। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, उसकी पीडीएफ आपको वहां पर मिल जाएगी और उससे आप पूरा कवर कर जाएंगे। आज के आपके क्वेश्चन है, संत शिरोमणि रविदास जी महाराज का भव्य मंदिर किस शहर में बनाया जाएगा? नेक्स्ट है आपका श्री गुणसागर सत्यार्थी जी किस क्षेत्र से संबंधित है? Thank you so much watching this video.